अगर बात हो रही है Bollywood के उन कलाकारों की जिन्होंने अपने करियर में सबसे ज्यादा मुश्किलों का सामना किया है, तो उनमें सबसे पहले अभिनेता Mithun Chakraborty का नाम आएगा, क्योंकि इन्होंने बिना फिल्मी background के यहाँ तक पहुंचने के लिए खूब मेहनत की थी, जिसके चलते आज ये सिर्फ Bollywood के ही नहीं बल्कि पूरे देश के लिए एक इंस्पिरेशन बन चुके हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि Mithun Da ने अपनी जिंदगी में ऐसे भी दिन देखे जब इन्हें अपने आप को बचाने के लिए underground होना पड़ा था। तो इसलिए आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि आखिरकार Mithun Chakraborty किस वजह से underground हो गए थे, क्यों इन्हें अपने आप को छिपाना पड़ गया था। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ इस video के अंत तक। साथ ही इस दमदार अभिनेता के लिए आप हमारे video को लाइक करना ना भूलें। दरअसल Bollywood इंडस्ट्री में राज कर रहे अभिनेता Mithun Chakraborty ने जब इंडस्ट्री में कदम नहीं रखा था तो उस वक्त ये नक्सलवादी थे। जी हाँ, नक्सल मूवमेंट की शुरुआत करने वालों में से एक Charu Mazumdar और Ravi Ranjan इनके करीबी हुआ करते थे और मिथुन उनसे काफी प्रभावित थे। जब आंदोलन की शुरुआत हुई तो मिथुन इनसे जुड़ गए, लेकिन कुछ समय बाद जब मूवमेंट में हिंसा के बाद पुलिस की कार्रवाई शुरू हुई तो आंदोलन में मजूमदार समेत कई लोग underground हो गए और इसमें Mithun Chakraborty भी शामिल थे। वहीं इसी दौरान इनके परिवार में एक बहुत बड़ा हादसा हुआ और उनके भाई का निधन हो गया। ऐसे में परिवार को संभालने की जिम्मेदारी Mithun Da के अलावा किसी पर नहीं थी। इस घटना के बाद ये परिवार के बीच लौट आए और यहीं से इनका नक्सल मूवमेंट से मोह भंग हुआ। इन्होंने निश्चय किया कि वो अपनी जिंदगी में कभी नक्सलियों से जुड़ा कोई काम नहीं करेंगे और ना ही अपने कोई नक्सली दोस्तों से मिलेंगे। इसके बाद Mithun Chakraborty अपने आप को सुधारने के लिए पुणे के film and television institute of India में पढ़ाई करने के लिए पहुंचे। हालांकि यहाँ भी इनके अतीत ने इनका पीछा नहीं छोड़ा। मिथुन के पहुंचने से पहले ही नक्सल मूवमेंट में इनके यहाँ आने की खबर पहुंच गई थी। फिर सत्तर के दशक में जब ये पुणे से पढ़ाई पूरी कर करियर बनाने के लिए मुंबई पहुंचे तो वहां पे इस तरह के अनुभवों का सामना करना पड़ा और मुंबई में मिथुन की मुलाकात डायरेक्टर ख्वाजा अहमद अब्बास से हुई। उन्होंने कहा कि वो नक्सल मूवमेंट पर the naxalite नाम से फिल्म बना रहे हैं और मिथुन को लीड रोल ऑफर किया। हालांकि मिथुन शुरुआत में इस रोल को एक्सेप्ट करने से हिचक रहे थे। उन्हें लगता था कि इससे उन पर एक स्टैंप लग जाएगा और अतीत के पन्ने खुल जाएंगे। बावजूद इसके उन्होंने ये फिल्म की। वह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर इतनी सफल तो नहीं रही, लेकिन मिथुन ने अपने अभिनय से सभी का ध्यान जरूर खींचा, जिसके बाद ये और भी ज्यादा शानदार फिल्मों में काम करने लगे और अपने अतीत से बाहर निकलकर अपने आप को पूरी तरह बदल दिया। इसलिए तो जहां ये पुलिस से भागते थे, वहीं आज पुलिस इनकी प्रोडक्शन कर रही है। Mithun Chakraborty अब बीजेपी में शामिल हो गए हैं। बंगाल विधानसभा चुनाव के मद्देनजर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कोलकाता में परेड ग्राउंड में जनसभा को संबोधित करने से पहले ही Mithun Chakraborty ने बीजेपी का दामन थाम लिया था। इन्होंने बंगाल बीजेपी के प्रमुख दिलीप घोष की मौजूदगी में पार्टी को ज्वाइन किया और बीजेपी का झंडा लहराया, जहां इन्होंने भारत माता की जय के साथ जय श्री राम के नारे भी लगाए थे। वेल, Mithun Chakraborty के इस underground न्यूज के बारे में जानकर आपको कैसा लगा, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही Bollywood इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी और धमाकेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।